दोस्तों आप मिशने हैं या आपके आसपास कई ऐसे लोग होंगे जिनको भूग कम लगती है या पिर जिनका वजन बहुत ही कम है जो दिखने में बहुत दूबले पतले लगते हैं जो कुछ न कुछ ट्राय करते रहते हैं ताकि उनका वजन बढ़ जाए या उनकी भूग ब पाता हैं तो आज किस वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐसी सिरफ के बारे में जो बूग बढ़ाने या वजन बढ़ाने के लिए मैंनली दी जाती है तो जिस सिरफ के हम बात करने जा रहे हैं उसका नाम है साइप्रोहेप्ट्रडीन हाइड्रोकॉलराइड एंड ट्राइक इस सिरफ में सेप्रोहेप्ट्रडीन हाइड्रोकॉलराइड मौझूद होता है जो कि भूग बढ़ाने वाले कुनों का एक एंटिस्टामीन है जिसका मेंली यूज भूग बढ़ाने वेक्टों का बजन बढ़ाने के लिए दिया जाता है और तो इसका और यूज के बारे म में भी इसका यूज किया जाता है क्योंकि यह एंटिस्टामीन है तो एंटिस्टामीन के रूप में इसे दिया जा सकता है और इसका यूज हम न्यूट्रिसन सपोर्ट के रूप में भी करते हैं क्योंकि इसमें मौझूद ट्राइकोलिन से ट्रेट हैं जो कि कोलिन कंपाउ सब्सक्राइब करें तो सिर्फ को तुरंद बंद कर दें या फिर यूरिनेरी रेटेंशन की प्रॉब्लम है उन लोग में भी इसका यूज नहीं करना चाहिए और हम बात करें इसके खुराक के बारे में तो इसके खुराक वेक्ति की उमर और डॉक्टर के सला अनुसार अलग अलग हो सकती है आम तोर पर इस चिरफ हो रहले दी जाती है और बच्चों में चम्मच या कब से इसका ब्यूव किया जाता है तो दोस्तों हमने बात की है एक ऐसी चिरफ के बारे में जो कि मैं के लोगे खाफी फिर्मस नाम है जो इजीली मिल जाता है और इसमें मौझूद होता है सैट्लोहेटिदीन 2 एमजी और ट्राइकोलिंस इसका कंपाउंड देख लें और इसका यूज करने से पहले एक बार डॉक्टर से हैं हेल्थ केर वरकर से सला अवस्य लें क्योंकि हर द पानन ट्राइकोलिंस फमेर इसका कंपाउंड देख